हेलो दोस्तों, be wise and wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों कल है ninth of August 2021 and कल दोस्तों मार्केट में हमको दो और आईपीओ ओपन होते हुए देखने को मिल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगस्त में देखिए झमाझम आईपीओ की बारिश है और दोस्तों ये बारिश अभी नहीं रुकेगी, ये बारिश तो दोस्तों अभी चालू रहने वाली है। लेकिन कल की अगर मैं बात करूँ तो कल दो आईपीओ दोस्तों हमको यहाँ पर ओपन होते हुए देखने को मिलेंगे। पहला है दोस्तों car trade trade tech IPO, second है दोस्तों Nuvoco ipo. अब मेन क्वेश्चन ये है कि किस ipo में हमको Apply करना चाहिए, क्योंकि भैया देखिए पैसा तो हमारे पास लिमिटेड है और इस लिमिटेड पैसे पे हमको ज़्यादा बेनिफिट चाहिए। तो इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे किस ipo में आपको Apply करना है। और दूसरा क्वेश्चन ये भी है कि देखिए दोस्तों पैसा भी लिमिटेड है और कैपिटल क्रंच भी हमको देखने को मिल रहा है, क्योंकि ज़्यादातर कैपिटल हमने जो है रिसेंटली जो चार आईपीओ आए थे, देवयानी इंटरनेशनल, कृष्णा डायग्नोस्टिक, एक्सारो, विंडलास, इन चारों आईपीओ में दोस्तों किसी को भी नहीं छोड़ा, चारों आईपीओ में भर भर के पैसा लगाया है। अगर मैं एवरेज बात करूं तो 30 टू 35 टाइम्स यहाँ पर चारों आईपीओ में रिटेल कोटा सब्सक्राइब हुआ है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों पैसा ज़बरदस्त लगा है चारों आईपीओ में। तो अब कई केसेस में क्या हो रहा है कि इस आईपीओ में लगाने के लिए पैसा थोड़ा कम है, थोड़े यहाँ पर हम लिमिटेड लॉट्स ही लगा पाएंगे, कई कई तो शायद लगा भी ना पाएँ। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे किसमें आपको Apply करना चाहिए, कहाँ पर कितने लॉट आपको लगाने चाहिए, कहाँ पर लिस्टिंग गेन मिलेगा, लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा यहाँ पर सही है, short term point of view से कौन सा सही है, ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना चल रहा है आज की डेट में, उसके बेसिस पे भी हम बात करेंगे। तो वीडियो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और इन दोनों कंपनीज के रिगार्डिंग कुछ ज़रूरी जानकारी, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को दोस्तों बिना स्किप करे देखिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा आपके लिए और आपको डिसीजन लेने में दोस्तों काफ़ी हेल्प होने वाली है। तो अच्छा लगे वीडियो, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक करके एनकरेज ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार ट्रेड टेक ipo की। तो देखिए नाइन्थ अगस्त को ओपन हो रहा है, इलेवंथ अगस्त को क्लोजिंग हो जाएगी। फेस वैल्यू है ten rupees per equity share. IPO का प्राइस बैंड रखा गया है 1585 टू 1618 और आपको हमेशा अपर प्राइस बैंड पे ही दोस्तों यहाँ पर चेक करना है, Apply करना है। मार्केट लॉट 9 शेयर्स का होगा, बीएसई एनएसई पे लिस्टिंग होगी, इशू साइज 3000 करोड़ का है और कंप्लीटली ऑफर फॉर सेल है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, कोई भी यहाँ पर फ्रेश इशू नहीं है। चलिए फाइनेंशियल की थोड़ी सी बात करें तो देखिए टोटल एसेट्स आपको दोस्तों लगातार बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। 19, 20 एंड 21 में फाइनेंशियल ईयर की जब बात करें तो रेवेन्यू आपको देखेंगे तो बढ़ते हुए अगेन 266 करोड़ का रेवेन्यू बढ़ के हुआ 318। देन 21 में थोड़ा सा हमको यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिला रेवेन्यू में, लेकिन अगर प्रॉफिटेबिलिटी देखें तो 25 करोड़, 31 करोड़, 101 करोड़, तो प्रॉफिटेबिलिटी में ज़बरदस्त ग्रोथ हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब थोड़ा सा दोस्तों कंपनी के बारे में ब्रीफ ओवरव्यू हम जान लेते हैं ताकि दोस्तों हमको यहाँ पर एक इंसाइट मिल पाए कंपनी के बारे में। देखिए मल्टी चैनल ऑटो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, कंपनी बेसिकली वेरियस ब्रांड्स को ये ऑपरेट करती है। ब्रांड्स बोलें चाहे प्लेटफॉर्म बोल सकते हैं, ये कार वाले प्लेटफॉर्म आपने इसका ज़रूर नाम सुना होगा, वेल नोन नेम है दोस्तों ये car trade, Shriram auto mall.
ये देखिए बाइक वाले भी दोस्तों काफ़ी वेल नोन नेम है, car trade exchange, Adroit auto, Autobiz. तो ये जो है वेरियस इनके प्लेटफॉर्म्स है दोस्तों, जहाँ पर बेसिकली ये कनेक्ट करते हैं न्यू यूज्ड ऑटोमोबाइल कस्टमर्स को या फिर यूज्ड ऑटोमोबाइल्स कस्टमर्स को, व्हीकल डीलर्स को, ठीक है, व्हीकल ओईएम्स को या अदर बिजनेस को, to buy and sell their vehicles in a simple and efficient manner. तो बेसिकली एक इकोसिस्टम है दोस्तों ये ऑटोमोटिव, और इनका जो विजन है इसको एक डिजिटल ऑटोमोटिव इकोसिस्टम बनाने का है, जहां पर देखिए automobile customers, OEM, dealer, bank, insurance companies and other stakeholders यहाँ पर कनेक्ट कर पाएँ और यहाँ पर ट्रांजैक्शन हो पाएँ। Basically variety of solutions provide करते हैं अक्रॉस ऑटोमोटिव ट्रांजैक्शन, अगर मैं सिंपल भाषा में बोलना चाहूँ तो। अगर देखिए दोस्तों इनके दो प्लेटफॉर्म्स की मैं बात करूं, कार वाले और बाइक वाले की, तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। देखिए कार वाले एंड बाइक वाले ranked number one on relative online search popularity when compare to their key competitors over the period of अब अप्रैल 2020 टू मार्च 2021। तो सबसे ज़्यादा दोस्तों जहाँ पर ऑनलाइन सर्च होती है वो दो प्लेटफॉर्म है इनके, कार वाले, बाइक वाले। कंपैरिजन करें जो इनके कॉम्पिटिटर्स हैं, आपने ज़रूर उनका नाम सुना होगा। तो सबसे ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर ट्रैफिक आता है, सबसे ज़्यादा सर्च यहाँ पर होती है। तो एक काइंड ऑफ दोस्तों यहाँ पर इनके लिए एक एडवांटेज है इस चीज़ का। अब दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा। तो बेसिकली दोस्तों ये आप देख रहे हैं, ये है इनके कॉम्पिटिटर्स और इनका कंपैरिजन। कार ट्रेड है दोस्तों, जिस आई जिस ipo की हम बात करें जो लॉन्च होने वाला है, ये है इनका कॉम्पिटिटर्स कार 24, इसका नाम जरूर सुना होगा आपने, कार देखो, महिंद्रा फर्स्ट चॉइस, ड्रूम। तो ये चार कॉम्पिटिटर्स हैं इनके, लेकिन इन चारों से दोस्तों क्या एडवांटेज है इसके पास आप देख सकते हैं, क्या इसने यहाँ पर ज़बरदस्त इनके पास मैनेजमेंट एफिशिएंसी है, वो है दोस्तों देखिए प्रॉफिटेबिलिटी जो है अभी तक जो इनके बिजनेस में सबसे अच्छी नज़र आ रही है कि ओनली दोस्तों कार ट्रेड में ही आपको प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिलेगी, जहां पर जो इनके ऑपरेटिव प्रॉफिट है आपको ग्रीन में देखने को मिलेंगे, वहीं दूसरे आप देखेंगे तो सब रेड में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये एक एडवांटेज है इसके पास, एक लौता दोस्तों यहाँ पर ये प्रॉफिटेबल बिजनेस है इस सेगमेंट में। और ये जो सेगमेंट है दोस्तों, ये जो यूज्ड कार्स का और ये न्यू यूज्ड ऑटोमोबाइल कस्टमर्स को कनेक्ट करने का एक प्लेटफॉर्म है, ये दोस्तों काफ़ी अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट है, जैसा कि एक रिपोर्ट के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो रेड सीर की रिपोर्ट के अनुसार दोस्तों मैं आपको ये डेटा यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर देख सकते हैं ये रेड सीर की रिपोर्ट है। इसकी एक रिपोर्ट, दूसरी रिपोर्ट है जो मैंने पढ़ी थी, उसमें अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट इसको बताया है, जहाँ पर ये जो बिजनेस हैं अच्छा काफ़ी अच्छा अच्छा खासा ग्रो हो सकते हैं। तो ये है थोड़ा सा दोस्तों बिजनेस ओवरव्यू, आपको ये जानना ज़रूरी है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों नुवोको की, उसके बाद हम दोनों का कंपैरिजन करेंगे एंड आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ। तो Nuvoco ipo दोस्तों अगेन सेम यहाँ पर जो है विंडो है, ठीक है, फेस वैल्यू 10 की है। ipo का प्राइस बैंड रखा गया है 560 टू 570, अपर प्राइस बैंड पे ही आपको क्लिक करना है, मतलब कि Apply करना है अगर Apply करना चाहते हैं तो। मार्केट लॉट 26 शेयर्स का होगा, इशू साइज है 5000 करोड़ का एंड फ्रेश इशू है 1500 करोड़ का, बाकी का rest of the remaining 3500 crore का ऑफर फॉर सेल है। तो बेसिकली बड़ा इशू है दोस्तों ये कार ट्रेड से, और यहाँ पर दोनों आईपीओ में दोस्तों 35% का रिटेल कोटा रखा गया है, ठीक है। दोनों आईपीओ में 35% का रिटेल कोटा है। अगर फाइनेंशियल्स की बात करें नुवोको की, तो आप देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको रेवेन्यूज़ इनके थोड़े से इनकंसिस्टेंट देखने को मिलेंगे। प्रॉफिटेबिलिटी आप देखेंगे तो 19 में यहाँ पर लॉस था, 20 में यहाँ पर प्रॉफिटेबल हुई कंपनी, अगेन 21 में आपको अगेन प्रॉफिट यहाँ पर लॉस मेकिंग जो है प्रॉफिट में लॉस दिखा। अब आप बोलेंगे कि भैया अगर लॉस है तो 35% का रिटेल कोटा क्यों है, तो आपको मैं बताना चाहूँगा दोस्तों एज पर सेबी नॉर्म्स अगर पिछले 5 सालों में से 3 साल का एवरेज अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट 15 करोड़ से ज़्यादा होता है तो यहाँ पर दोस्तों उसको कंसिडर कर लेते हैं, मतलब कि रिटेल कोटा जो है 35% तक वहाँ पर किया जा सकता है। तो इनका जो एवरेज निकल के आ रहा है वो 15 करोड़ से ज़्यादा है, तो उसके बेसिस पे यहाँ पर दोस्तों रिटेल कोटा 35% का रखा गया है। अब नुवोको की बात करें तो बेसिकली दोस्तों एक सीमेंट कंपनी है। अगर मैं कुछ यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँ तो देखिए निरमा ग्रुप की कंपनी है बेसिकली, और रेडी मिक्स कॉन्क्रीट और सीमेंट यहाँ पर मैन्युफैक्चर करती है। और बेसिकली ईस्ट इंडिया में दोस्तों काफ़ी अच्छा इनका एक प्रेजेंस है। अगर कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो देख सकते हैं ईस्ट इंडिया में काफ़ी अच्छा इनका टोटल कैपेसिटी की अगर बात करें तो लार्जेस्ट सीमेंट मैन्युफैक्चरर है। स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड सीमेंट प्लांट्स हैं with close proximity to key markets, strong brand recognition and largest distribution network, experience promoters and management team. तो अगर दोनों आईपीओ के दोस्तों कंपेयर करें, देखिए अगर मैं ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करूं तो कार ट्रेड में चल रहा है 450, नुवोको में चल रहा है 40। तो कार ट्रेड का आईपीओ का जो अपर प्राइस बैंड है वो करीब आपको देखने को मिलता है 1618 का। तो उस पर अगर हम बात करें तो 30% के आसपास, अराउंड 28 टू 38% के आसपास आपको लिस्टिंग गेन देखने को मिलेगा आज की डेट के अकॉर्डिंग। और nuvoco vista में करीब 570 के आसपास। तो आप देख सकते हैं दोस्तों करीब 10% से भी कम, या फिर आप कह सकते हैं अराउंड 8% के आसपास आपको लिस्टिंग गेन देखने को मिलेगा। तो nuvoco vista दोस्तों ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग बिल्कुल यहाँ पर अवॉइड है। अगर आप लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ओनली कार ट्रेड ही दोस्तों यहाँ पर इकलौता ऑप्शन है। और लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं आपको बोलना चाहूँगा दोस्तों कार ट्रेड एक अच्छा बेहतर ऑप्शन नजर आ रहा है, क्योंकि एक स्टार्टअप है, टेक्नोलॉजी स्टार्टअप आप इसको कह सकते हैं। और इसके पास एक और यहाँ पर दोस्तों बेनिफिट है, वो क्या है कि बेसिकली दोस्तों ये जो बिजनेस है ना, एक नेटवर्क इफेक्ट क्रिएट करता है। जैसे कि मैंने आपको इंडिया मार्ट में भी बताया है, नौकरी डॉट कॉम में भी बताया है, एक नेटवर्क इफेक्ट क्रिएट करता है। और नेटवर्क जो भी प्लेटफॉर्म बिजनेस है उनके लिए दोस्तों नेटवर्क इफेक्ट एक बहुत ही पॉजिटिव तरीके से काम करता है लॉन्ग टर्म में, क्योंकि जितने ज़्यादा यूजर्स होते हैं, जितने ज़्यादा कस्टमर्स होते हैं किसी प्लेटफॉर्म पे, तो वो जितने ज़्यादा वहाँ पर ट्रांजेक्शन होंगे उतना ज़्यादा दोस्तों इनका बिजनेस और ग्रो होगा। और जितने ज़्यादा यूजर्स होंगे, दूसरे जो डीलर्स हैं, दूसरे जो कस्टमर्स हैं, वो उसी प्लेटफॉर्म पे जाएंगे। कुछ भी अगर उनको सर्च करना होगा, चाहे पुराना व्हीकल हो, चाहे नया व्हीकल हो, चाहे कुछ भी रिलेटेड ट्रांजेक्शन एक्टिविटीज़ हो, तो उसके रिकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग बात करूँ तो वो एक मतलब एक कह सकते हैं कि एक डेटाबेस बन जाता है। जितना बड़ा डेटाबेस होगा उतना ज़्यादा इनको प्रॉफिट जो है इसका लॉन्ग टर्म में इनको बेनिफिट होगा। और यहाँ पर दोस्तों एक नेटवर्क इफेक्ट काफ़ी अच्छा इसके लिए काम कर सकता है। और एसेट लाइट मॉडल है, प्रॉफिटेबल है, स्केलेबल बिजनेस मॉडल, तो एसेट लाइट है तो स्केलेबल, स्केलेबिलिटी भी अपनी बिजनेस की बढ़ा सकते हैं। और एक चीज़ आपको दोस्तों और इंपॉर्टेंट मैं दिखाना चाहूँगा।
ये जो है दोस्तों इनके जो सब्सिडरीज हैं, देखिए जैसे कि इनकी जो श्रीराम ऑटो मॉल है बेसिकली फैसिलिटी प्रोवाइड करती है sales for pre owned cars, two wheeler, commercial vehicles. Car trade exchange जो है इनके एक ऑनलाइन ऑक्शन प्लेटफॉर्म है। एंड्रॉइड ऑटो जो है इनके बेसिकली एक वैल्यूएशन सर्विसेज प्रोवाइड करती है। और इसके रिगार्डिंग अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए एक दोस्तों अगर किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को या बैंक्स को किसी भी यूज्ड कार की वैल्यूएशन निकालनी होती है तो एक की कंसर्न होता है किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए, तो उस जगह दोस्तों यहाँ पर एंड्रॉइड ऑटो ये सोल्यूशन इनको प्रोवाइड करती है। ये काफ़ी ज़्यादा जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं ये प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं। इसकी दोस्तों वॉल्यूम भी अच्छी खासी ग्रोथ आती है। ऑटो भी प्रोवाइड बेसिकली एक सी आर एम सोल्यूशन है to manage their customers in an efficient manner. तो कार ट्रेड की जब मैं बात करूँ, कार ट्रेड दोस्तों मुझे लॉन्ग टर्म के लिए भी बेहतर नजर आ रहा है, शॉर्ट टर्म के लिए भी बेहतर नजर आ रहा है और लिस्टिंग गेन के लिए तो अगर आप जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली जा सकते हैं। कहीं ना कहीं दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए भी एक अच्छा स्टार्टअप नजर आ रहा है। और बेसिकली, अ, बात करें तो टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ बिजनेस है या फिर आप कह सकते हैं कि इंटरनेट बेस्ड बिजनेस भी आप इसको कह सकते हैं। तो उस हिसाब से इसकी ग्रोथ फ्यूचर में हमको अच्छी खासी आते हुए देखने को मिल सकती है। तो आपको कहना चाहूँगा दोस्तों अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है, शॉर्ट टर्म का है, लिस्टिंग गेन का है, तो ओनली यहाँ पर दोस्तों कार ट्रेड में आप जा सकते हैं। और नुवोको अगर आप सोच रहे हैं बाय करने की तो मैं आपको कहना चाहूँगा देखिए नुवोको की अगर बात करें तो ईस्ट इंडिया में दोस्तों इसके बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स हैं, जैसे कि डालमिया भारत भी है, अ, साथ ही साथ जो है, अ, अल्ट्रा अल्ट्राटेक सीमेंट है, ठीक है, एसीसी सीमेंट है, बड़े-बड़े प्लेयर्स दोस्तों ऑलरेडी ईस्ट इंडिया में काफ़ी अच्छी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उनकी। हालांकि निरमा ग्रुप की कंपनी है, लेकिन दोस्तों अगर आप देखें एक चीज़ तो मार्च 21 में देखिए इसने लॉस पोस्ट किया है। वहीं आप मार्च 21 में देखिए तो दूसरी जो सीमेंट कंपनीज है उन्होंने अब अच्छा खासा प्रॉफिट पोस्ट किया है। हालांकि अगर ग्रोथ की बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है कि आने वाले सालों में ग्रो हो सकता है, क्योंकि इंडिया को अगर देखिए 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर का सबसे बड़ा रोल होगा और फोकस भी गवर्नमेंट का काफ़ी है। और हाईवे बनेंगे, ब्रिजेस बनेंगे, कंस्ट्रक्शंस होगा, बिल्डिंग्स बनेंगी, रोड्स बनेंगी और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा। तो यहाँ पर भैया सीमेंट की रिक्वायरमेंट तो होगी। तो उस हिसाब से देखें तो नुवोको दोस्तों एक बढ़िया प्लेयर नज़र आ रहा है। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पर ऑलरेडी दोस्तों अल्ट्राटेक, एसीसी, अंबुजा, ठीक है, डालमिया भारत जैसे बड़े प्लेयर्स हैं, तो आपको इन्वेस्ट करना है तो उसमें आप कर सकते हैं और लॉस मेकिंग कंपनी है तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा इससे आप दूर रह सकते हैं। लिस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी, शॉर्ट टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से भी और लॉन्ग टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ओनली ऑप्शन बचता है कार ट्रेड। तो आई होप दोस्तों आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा किसमें आपको अप्लाई करना है। ग्रे मार्केट प्रीमियम मैंने आपको बता दिए, 30% अभी आज की डेट में है कार ट्रेड में, 8% है nuvoco vista में। तो आपका डिसीजन दोस्तों आप ले सकते हैं। आई होप सारे डाउट्स मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं। तो अच्छा लगे वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो ज़रूर कर लीजिए। ऐसे वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर लाता रहूँगा। अभी दो और आईपीओ आने वाले हैं, कैम प्लास, सैनमार और एप्टस, इनके रिगार्डिंग भी दोस्तों वीडियो आएगी। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.